दोस्तों, आज मैं आपको एक चुड़ैल की कहानी सुना रही हूँ जो कि आदमियों को उठा ले जाती थी। छोटे से शहर में संजू अपनी पत्नी रमा और दादी के साथ रहता था। संजू और रमा की शादी को काफ़ी साल हो गए थे, लेकिन अभी तक उनके कोई औलाद नहीं थी, क्योंकि दादी हमेशा रमा को इसी बात के लिए कोसती रहती थी। एक दिन दादी जब किसी काम से बाहर जाती है तो वहाँ उनको पड़ोस में रहने वाली एक औरत मिल जाती है। वो औरत उससे बोलती है, अरे बहन, कैसी हो? वैसे वह भी मिली थी। वो पड़ोस वाली उसके भी कोई संतान नहीं थी। फिर मैंने उसे एक बाबा का पता बताया। आज देखो उसका नौ महीने का बेटा है। तब दादी उससे कहती है कि क्या तुम सच बोल रही हो? वह औरत कहती है हाँ और अगर तुम्हें वहाँ का पता चाहिए तो मैं तुम्हें दे सकती हूँ। दादी उनसे कहती है हाँ हाँ क्यों नहीं, तुम्हारा बड़ा भला होगा बहन। मैं बस मरने से पहले अपने पोते का चेहरा देखना चाहती हूँ। संजू की दादी माँ वहाँ से चली जाती है। फिर जब रात को संजू ऑफिस से घर आता है तो वह संजू को पूरी बात बताती है। संजू कहता है, अरे दादी, आप भी क्या इन सब लोगों की बातों पर ध्यान देकर अपना समय खराब करती हो? दादी संजू से कहती है, मैं ऐसे हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठने वाली हूँ। अब तू कल ही राजस्थान के लिए निकलेगा और वहाँ एक बाबा है, उनसे जाकर मिलेगा। दादी की जिद की वजह से अगले ही दिन राजू और रमा राजस्थान के लिए निकल पड़ते हैं। रास्ते में काफ़ी बारिश होने लगती है। बारिश की वजह से कुछ भी ठीक से नहीं दिख रहा था और गाड़ी सीधा ट्रक से जा टकराती है। संजू टक्कर के कारण बेहोश हो जाता है। तभी वहाँ एक चुड़ैल आती है। वह रमा के ऊपर जादू करके उसे झाड़ियों में फेंक देती है और खुद रमा का रूप ले लेती है और सोचने लगती है, अब इसका पति मेरा है और अब मैं अपने मकसद को पूरा करके रहूँगी। उसके बाद वह संजू की सारी चोट ठीक कर देती है और उसे उठाने लगती है। उठो संजू उठो संजू, तुम ठीक हो ना? संजू कहता है हाँ हाँ अभी मरते मरते बचे हैं, चलो घर चलते हैं। संजू और रमा घर वापस आ जाते हैं। दादी जब उनसे पूछती है कि वह बाबा से मिले या नहीं तो वह झूठ बोल देते हैं। उस दिन से रमा बहुत ही अलग बर्ताव करने लगती है, जो सबको अजीब लग रहा था। वह एक पल के लिए भी संजू को अकेला नहीं छोड़ती थी। संजू उससे कहता है, क्या हो गया है तुमको रमा, तुम पहले तो ऐसी नहीं थी। रमा कहती है, मुझे कुछ नहीं हुआ जी, कुछ दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। फिर एक दिन रमा को बहुत उल्टियाँ होने लगती हैं। जब दादी डॉक्टर को बुलाती है तो पता चलता है कि रमा माँ बनने वाली है। दादी और संजू की तो खुशी का ठिकाना ही नहीं होता। चुड़ैल रमा सोचने लगती है कि अब मेरा मकसद पूरा हो जाएगा। संजू और दादी अम्मा का अच्छे से ध्यान रखते हैं। एक रात जब सब सो रहे होते हैं तो चुड़ैल अपने असली रूप में छत पर शैतानी पूजा कर रही होती है।
आखिरकार मुझे इतने सालों बाद मौका मिला है। तभी उसे आवाज़ आती है, पर अभी तू इतनी खुश मत हो, तेरे शरीर में एक नहीं पूरे दस बच्चे हैं, जिनको उस इस दुनिया में लाने के लिए तुझे हर महीने की अमावस की रात को अपने पति का खून लाकर मुझे चढ़ाना होगा और तभी मैं तेरी एक एक बच्चे में जान डालता जाऊंगा। जिस दिन तेरे एक से दस बच्चे इस दुनिया में आ जाएंगे तो तुम दुनिया में सबसे ताकतवर चुड़ैल बन जाओगी। चुड़ैल कहती है, मैं बस यही चाहती हूँ शैतान, मैं हर महीने अपने पति का खून लाऊंगी और अपने दस शैतानी बच्चों को जन्म देकर इस दुनिया पर राज करूंगी। चुड़ैल माँ का रूप लेकर नीचे अपने कमरे में जाकर सो जाती है। उसके बाद फिर वह हर महीने अमावस की रात को कैसे भी करके अपने पति को जख्मी करके उसका खून शैतान को पिलाने लगती है। ऐसे ही देखते देखते चुड़ैल को काफ़ी महीने पूरे हो जाते हैं। उस चुड़ैल का पेट दस बच्चों की वजह से बहुत मोटा दिखने लगता है। दादी उससे कहती है, अरे रमा, तेरा पेट इतना मोटा, तुझे डॉक्टर को दिखाना चाहिए, चल डॉक्टर के पास चलते हैं। चुड़ैल रमा कहती है, मुझे नहीं जाना हॉस्पिटल, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मेरे बच्चे भी बिल्कुल ठीक हैं, मुझे अकेला छोड़ दो। दादी उससे कहती है, यह तेरी आवाज़ को क्या हो गया है कि तुम इतने बच्चों की तरह बात कर रही हो, आखिर तुम्हें हुआ क्या है? चुड़ैल कहती है, मुझे कुछ नहीं हुआ बुढ़िया, तू जा यहाँ से। दादी कहती है, हे भगवान, यह कैसी बात कर रही है, इससे क्या हो गया? दादी बहुत डर जाती है और घर से बाहर निकल जाती है। तभी चुड़ैल को गुस्सा आ जाता है और वह अपने असली रूप में आ जाती है। वह दादी की गर्दन पकड़ लेती है और दादी को सीढ़ियों से नीचे फेंक देती है। दादी लुढ़कते हुए नीचे जा गिरती है और वहीं उनकी मौत हो जाती है। उसके बाद चुड़ैल वापस रमा के रूप में आकर नाटक करने लगती है। वह संजू को फ़ोन लगाकर संजू को घर बुला लेती है। संजू घर आ जाते हैं। वह दादी को देखकर रोने लगता है। बेचारी दादी हमारे बच्चे की शक्ल देखे बिना ही चली गई। इतना कहकर संजू फूट फूट कर रोने लगता है। रमा का पेट दिन ब दिन बड़ा होता जा रहा था। रमा चुड़ैल अपने पेट को हमेशा सबसे छुपा कर रखने की कोशिश करती है और इसी चक्कर में वह घर से बाहर नहीं निकलती। एक रात रमा की तबीयत बिगड़ने लगती है। बाहर बहुत तेज बारिश हो रही थी। संजू जल्दी से पड़ोस की औरत को बुला कर लाता है। वह कहती है, अरे तू चिंता मत कर। बूढ़ी अंदर बूढ़ी औरत अंदर कमरे में जाती है तो रमा का पेट देखकर वह डर जाती है। उसने कभी किसी का इतना बड़ा पेट नहीं देखा था। रमा चुड़ैल एक नहीं बल्कि पूरे दस दस बच्चों को जन्म देती है। बूढ़ी औरत दस बच्चों को देखकर घबरा जाती है। मुझे समझ नहीं आ रहा है ये क्या हो रहा है। दस बच्चों को जन्म देने के बाद भी रमा बड़ी ही स्वस्थ है और पहले जैसी ठीक दिख ही रही है, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। उसके बाद बूढ़ी औरत सब बच्चों को नहलाकर उनको नए कपड़े पहनाकर लिटा देती है।
उसके बाद वह संजू को जाकर बताती है कि वह दस बच्चों का बाप बन गया है। संजू हैरान से होकर कहता है, दस बच्चे? वह बूढ़ी औरत संजू से कहती है, मुझे तो कुछ ठीक नहीं लग रहा संजू। संजू भी हाँ में हाँ मिलाते हुए कहता है, हाँ मुझे भी कुछ ठीक नहीं लग रहा, कुछ गड़बड़ लग रही है। तभी बच्चों के रोने की आवाज़ आती है। संजू और दादी रमा के कमरे में जाते हैं तो देखते हैं रमा नहीं बल्कि चुड़ैल बच्चों को खून पिला रही होती है। वह कहती है, आखिर मैंने अपने दस बच्चों को जन्म दे दिया, अब मेरे दस बच्चे मेरी सबसे बड़ी ताकत बनेंगे। संजू ने उस औरत से कहा, यह चुड़ैल है, यह तो मेरी रमा कहाँ है? हे भगवान, यह मेरे साथ क्या हो रहा है? मैं एक चुड़ैल के साथ रह रहा था और यह इतने सारे बच्चे इस चुड़ैल के हैं, अब मैं क्या करूँ? अब वह औरत संजू से कहती है, मुझे शुरू से ही कुछ ठीक नहीं लग रहा था। मैंने तो तुम्हें राजस्थान वाले बाबा के पास तुम्हारे भले के लिए भेजा था और यह क्या मुसीबत आ गई। संजू उनसे कहता है, दरअसल हम उनके पास गए नहीं, रास्ते में हमारा एक्सीडेंट हो गया और हम वहीं से वापस आ गए। बूढ़ी औरत कहती है, हे भगवान, मुझे लगता है कि तुम्हारी दादी मुझे बोलती थी कि जब से रमा राजस्थान से आई है तभी से बदली बदली सी लग रही है, हमें वहाँ के लिए अभी निकलना होगा। संजू कहता है, हाँ आप ठीक बोल रही हो। संजू रमा चुड़ैल के पास जाता है और कोई काम का बहाना बनाकर ऐसे ही चला जाता है। जल्दी कर राजस्थान बाबा के पास पहुँचता है तो वहाँ उनको रमा मिलती है। रमा यहाँ? तब वह बाबा उनसे कहता है, यह लड़की नौ महीने से मेरे पास है, इसके ऊपर किसी चुड़ैल ने जादू किया है जिसकी वजह से इसे कुछ याद नहीं है। अब जब तक वह चुड़ैल नहीं मिल जाती तब तक इस लड़की की याददाश्त नहीं आएगी। संजू कहता है, यही नौ महीने से रह रही है। संजू शुरू से सारी बात बताते हुए बताता है। बाबा उसी वक्त संजू के साथ उसके घर जाते हैं और पूरे घर में गोली मार देते हैं और चुड़ैल को अपने घर में कब्जे में करते हैं। चुड़ैल कहती है, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे कोई पकड़ नहीं सकता। तब बाबा कहते हैं, तुम मुझसे बच नहीं पाओगे, इसलिए खुद को मेरे हवाले कर दे। चुड़ैल उस बाबा के कब्जे में नहीं आती नहीं आती। फिर संजू के पीछे रास्ते से चुपके से चुड़ैल को बाबा बाहर ले आता है। चुड़ैल बच्चों को देख कर बोलती है, मेरे बच्चे वापस कर दो वरना अच्छा नहीं होगा। बाबा उसे कहते हैं, तुम एक चुड़ैल हो और तुम अपना खून पिलाकर इन बच्चों को शैतान बना रही हो। मैं इन बच्चों के साथ कुछ भी ऐसा नहीं होने दूंगा और तुम्हें यहाँ से जाना होगा। चुड़ैल कहती है, नहीं नहीं नहीं, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। बाबा अपने झोले से छोटी सी बोतल निकालते हैं और मंत्र पढ़ते हैं। चुड़ैल बहुत चिल्लाती है, पर बाबा की शक्ति उस वक्त उस चुड़ैल की शक्तियों से ज़्यादा होती है, क्योंकि चुड़ैल के दस बच्चे उस बाबा के पास होते हैं।
बाबा उस चुड़ैल को बोतल में बंद कर लेते हैं। बोतल, चुड़ैल के बोतल में बंद होते ही रमा के ऊपर से चुड़ैल का जादू खत्म हो जाता है और उसे सब कुछ याद आ जाता है। बाबा उनसे कहते हैं, अब तुम्हें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इस चुड़ैल को मैं अपने साथ ले जा रहा हूँ। तुम दोनों अब इन दस बच्चों के साथ खुश रहना और हाँ, इन बच्चों को इस चुड़ैल ने जन्म दिया है, पर यह भी इंसान है, क्योंकि इनके शैतान बनने से पहले मैंने उस चुड़ैल को कैद कर लिया है। मैंने पहले चुड़ैल को कैद कर लिया है। बाबा अब चुड़ैल को अपने साथ ले जाते हैं। संजू और रमा उन दस बच्चों को के साथ खूब प्यार से रहते हैं और उनके ऊपर चुड़ैल का कोई परछावा नहीं आता। दोस्तों, अगर आपको चुड़ैल की यह कहानी अच्छी लगी हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.